ओम नमाशिवाय आप सब जानते हैं कि हर महिने में एकादसी पड़ती जरूर है ये बहुत सुब दिन होता है आप इस दिन जो मांग लेंगे महादेव से वो पूरा हो जाएगा एक छोटा सा उपाय है जो मेरे पूचे गुरु की कथा से ही सुनकर आपको बता रहे हैं बस आ पहले जाना है महादेव की मंदिर में एकादसी के दिन दोस्तों पूरे दिन एकादसी रहती है आप पूरे दिनी सुपाय को कभी भी कर सकते हैं एकादसी के दिन सिव मंदिर जाईएगा और उसके बाद सिवलिंग पर आपको जो भी चढ़ाना होगा दो दही घी जैसे भी आज तक आप महादेव की पूजा करते आए हैं वैसी ही सबसे पहले महादेव की पूजा करना लेकिन जब आप महादेव की सीवलिंग पर जल चड़ाएं तो आपको वही पर खड़े हो कर एक सब्द बोलना है पूरी स्रधा, विस्वास के साथ आखे बंद करके महादेव का ध्यान करके वो सब्द क्या है जान लेते हैं ये सब्द तीन बार बोलना है आपको सब्द है स्वधा क्या बोलना है तीन बार आपको स्वधा, स्वधा, स्वधा और उसके बाद जो आपकी मनुकामना है वो महादेव सी कह देना है यकीन मानिए अगर आपको पितरदोस है किसी भी तरीकी की दुख तकलीप है या फिर आपकी तरक्की नहीं हो रही है या जो भी समस्या है तो अगर तीन बार आप सुधा बोलेंगे तो आपके सभी कश्ट दूर हो जाएंगी छाण भर में आपकी मनों कामना पूर्ण हो जाएगी लेकिन ये उपाई केवल एका दसी के दिन ही करना दोस्तों मैंने पूरी कोशिस की है आपको बहुत कम टाइम में समझाने की और हाँ अगर आपको कुछ नहीं समन में आया हो तो नीची कमेंट्स बॉक्स में आप अपने सवाल पूछ लीजिएगा मैं पूरी कोशिस करूँगी आपको रिपलाई करने की ओम नमस्षिवा जै महाकाल एक बार मैं जो बोल रहा हूँ न वो सांती से पुरा सुन लीजिए बिना बीच में बोल अरे वाग गुड आइडिया बीबियों की जबन तो काटी देनी चाहिए तेल गरम करो और अपने दिमाग में डालो दिमाग में जोंग लग गया तुमारा दिमाग को जोंग अर्या चुप चुप जा साथ में फेल चुप जा अर्या बाट तो काटी देनी चाहिए